घर में लगाले ये दस बोधे जो हवा को शुद्ध करते हैं खुद को सेहत मंद रखने के लिए अच्छी डाइट और खुद की साफ सफाई रखना बहुत जरूरी है लेकिन इसके लिए आपके आसपास का वातबरन भी साफ सुत्रा होना चाहिए घर बड़ा हो या छोटा नाया हो या पुराना वहाँ पर ऐसे अस्वस्त विशाप्त प्रदार्थ पाये जाते हैं जो हवा को दूशित करते हैं इसी हवा में हम सास लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि ये कहीं ना कहीं हमारे शरीर पर बुरा असर डालती है ऐसे में जरूरी है कि घर के अंदर की वाई शुद्ध किया जाए इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि घर में ऐसे पोदे लगाए जाए जो हवा को शुद्ध करते हैं आज हम आपको कुछ ऐसे ही हाउसफुल्ड पोदे की बारे में बताते हैं जो हवा को साफ करते हैं साथ ही घर की डेकुरेशन में भी यूज किये जाते हैं साथ ही इससे आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी गरबेरा डेजी कलरफुल चमकीले फूले वाला ये पोधा सिर्फ डेकुरेशन का ही नहीं बलकि कारबन, मोनो आकसाइट और बेंजीन गेस को अवशोशित कर लेती है इस पोधे को बैडरूम के लिए आदर्श माना जाता है स्पाइडर प्लांट घर में जरूर रखे छोटा सा स्पाइडर प्लांट मकडी की तरह दिखने वाले इसके पत्ते हवा शुद्ध और डेकुरेशन का काम देते हैं लोग इन्हें लगाना पसंद करते हैं क्योंकि इन्हें ज्यादा केरिंग की जरूरत नहीं पड़ती ड्रस आइना लंबे पत्तो वाला ये पोदा सफेद क्रीम और लाग धारियों में होता है फीक्स जब हम इस पोदे को घर के अंदर लगाते हैं तो ये दस फुट की लंबाई के बीच ही रहता है इस पोदे में हवा को साफ करने की ख्रमता होते है शांत लिली शांत लिली का ये छोटा सा फोदा हवा को शुद्ध करने में बहुत मददकार होता है इसे असानी से उगाया जा सकता है और गर्मियों में इसमें फूल खिलते हैं लिली को छायादार जगे पर रखे मिट्टी में नमी हो लेकिन ज्यादा पानी ना दे बोस्टन फ़र्ण उच्छ आडर्टा और अपरित्यक्ष रूप से प्रकाश लेने वाले इस पोदे को शांत और ठंडी जगा पर रखे पोदे की मिट्टी को रोजाना देखे अगर पानी की जरूरत है तब ही पानी दे स्नेक प्लांट इस पोदे को ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं पड़ती इसे ड्राइ प्लेस में रखे जहां ज्यादा सूरज का प्रकाश ना मिले बास पाम बास का पोदे हवा को फ्रेश करने में सबसे ज्यादा कारगर माना जाता है वैसे तो ये पोदे काफी बड़े हो जाते हैं लेकिन इंडूर के लिए आपको छोटे पोदे भी असानी से मिल जाएंगे ये डेकुरिशन के लिए भी इस्तमाल किये जाते है अलोविरा इस पोदे को ज़्यादा केर की जरूरत नहीं होती ये ज़्याद के लिए बहुत ही बड़िया माना जाता है इसकी पत्तियों में विटामिन, एंजाइमो, अमीनो एसिट और अन्नी योगिक पाए जाते हैं जिसमें एंटी बेक्ट्रिलियर और एंटी इनिफलेमेटरी कुड पाए जाते हैं गॉर्डन मम ये पोदा, अमोनिया, बेंजीन, फार्म, टैर्हाइड और जैलीन को अटाकर हवा को शुद्द करते हैं ये बाजार में आपको असानी से मिल जाएगी आप इसे घर के बाहर भी लगा सकते हैं